हेलो फ्रेंज वेलकम टू यो ओन चैनल डेली स्टॉक तो आज हम आपको क्रिसल लिमिटेट पे शेर अनालिसिस बताने वाले हैं तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा तब ही आपको पता चलेगा कि आपको स्टॉक में निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्रेब नहीं किया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्रेब जरूर कर देजेगा क्योंकि हमारा चैनल आपको सारी अपडेट स्टॉक मार्केट रिलेटेड जैसे की शेर अनालिसिस कोई भी नया आई प्यो हो या आपको टाइम से टाइम देता है तो आपको बहुत ही ज्यादा बेनिफीशिल होगा अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्रेब करोगे तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं कंपनी के बारे में बात करते हैं क्रिसल लिमिटेड औल्मोस्ट सारे लोगों ने इस कंपनी का नाम सुना होगा यह नहीं पता होगा कि यह company है या ने पर यह जरूर सुनाओगा कि क्रिसल लिमिटेड एक ऐसे चीजे जो company को ratings देता है company को ratings भी देता है साथ में यह data and research analytics मतलब साथ ही में यह research भी करता है और solution ये सारा काम crystal limited करता है ये तीन parts में बटा हुआ है जहाँ पर ये ratings देता है सिर्फ company को ही नहीं साथ ही में ये कोई economy को या फिर globally कोई चीज सल रहे हो उसको सारी चीजों को ये ratings देता है उसके बाद research करता है और advisory भी देता है तो ये तीन चीजें जो crystal limited करता है और उससे earn करता है तो अब बात करते हैं इसकी market capitalization की वो 13,002.34 करोड की है मतलब कि ये एक mid cap company है जिसका dividend yield 1.84% है अगर आप industry का P.E. देखोगे तो 46.22 है और company का P.E. देखोगे तो 36.65 है तो अब हम यहाँ पर ऐसा भी नहीं बोल सकते कि ये एक over valued share है ये एक under valued share है ये एक neutral share है मतलब आपको अच्छे दाम पे ये मिल रहा है अब बात करते है इसकी book price की तो वो है 9.91 मतलब 9.91 times अगर आप करोगे तो इसकी current market value आएगी जो ज्यादा ही है अगर आप देखो तो और अगर आप book value रुपीज के terms में देखोगे तो 180.49 है तो book value के अगर आप रुपीज के terms में देखोगे तो compare करोगे तो आपको ये जो current market price है वो ज्यादा ही है अब इसकी deliverable 69.41 मतलब 69.41 percentage लोगों ने इतनी delivery उठाई ये कल के दिन मतलब जो Thursday को market open था तब और 20 day average delivery देखो तो माला 20 दिन का अगर आप average निकालो तो 28,437 shares लोगों ने उठाए है इसका beta है 0.42 मतलब कि अगर market 1% उपर जाता है तो company का जो share price है वो भी 0.42 के beta से उपर जाएगा अब बात करते है financial trend की तो जैसे कि यहाँ पे company का जो revenue और sales है चार साल का तो लगातार वो एक तरह से constant समझे मतलब जैसे कि 1.68 है उसके बाद 1.82, 1.80 मतलब आसपास ही है ज्यादा increment नहीं देख रहा है लेकिन 2020 में company का increment दिखा है 2.06 मतलब company में थोड़ा सा increment आया है और उसी के साथ जो company का मुनाफ़ा है वो तो stagnant है वही का वही पे अटका हुआ है जैसे कि profit था 2017 में 300 करोड था, 360 करोड, 340 करोड, 350 करोड तो company का जो profit है वो आजू-बाजू में ही अटक रहा है ऐसा नहीं है कि company बहुत ज्यादा ची कर रही है तो उस वज़े से company का जो profit है वो भी बहुत ज्यादा उपर जा रहा है company का sales भी उतना ही है और company का profit भी उतना है ज्यादा sales ज्यादा demand नहीं देख रही है अब बात करते शेर होल्डिंग pattern की तो promoters के पास 67.13% का शेर होल्डिंग है और उसी के साथ जो foreign institution है उनके पास 7.15% और domestic institution के पास 11.55% और साथ ही में जो public है जो छोटे मोटे investors है उनके पास 14.17% का stake है तो सबसे ज्यादा overall देखे तो promoters के पास सबसे ज्यादा stake है अब बात करते है revenue statement की तो जैसे की quarterly results देखे हमने यह पर तीन quarterly results आपको बता है जापर आपको sales देखे तो हर quarter में company का sales increase हो रहा है तो यहाँ पर बहुत ही अच्छे से increase हो रहा है 471 करोड था in June 2020 और December 2020 में company का जो sales है वो 597 करोड का है साथ ही में company के expenditures interest tax deduct करो तो net profit आता है company का 66 करोड in June 2020 और December 2020 में company का net profit है वो है 110 करोड का तो quarterly results देखे तो company के काफी अच्छे खास है क्योंकि हर quarter में company का increment डिख रहा है company increase हो रही company का sales increase हो रहा है लेकिन धीरे धीरे increase हो रहा है वो जो एक बूम होता है न कि अभी इतना है और next level पर उतना है वो चीज नहीं दिख रहा है लेकिन company का धीरे धीरे increment डिख रहा है अब बात करते है return ratios की तो जहां पर return ratios company के सारे decreasing trend जिसे कि return on equity देखे तो वो डिसेंबर 2018 में 13 1.95 percentage था मालब return on equity मालब company की जो equity उसको use करके कितना profit लाती तो वो हर साल decrease हो रहा है तो यह एक negative बात है company के लिए उसके बाद ROCE देखेंगे तो ROCE भी हर साल decrease हो रहा है मालब company की जो capital है जो company कहीं से भी लेके आए उसको कैसे use करके company profit लाती तो वो हर साल decrease हो तो यह भी एक एक negative बात है company के लिए और साथ में return on assets देखें तो वो भी हर साल decrease हो रहा है तो वो भी negative बात है तो fundamental है अगर देखें return ratios के terms में तो company की मलब company company हर साल decrease कर रही है जैसे कि 2016 में company का return on equity 29 percentage था और अभी 2020 में company का return on equity 27.04 मलब चार साल में company वैसे की वैसी आ चुकी जैसे 2016 में तो यह एक अच्छी बात नहीं है ठीक है तो अगर इस साल company का return on equity return ratios अगर अच्छे खासे आते तो इसका मनलब यह है कि हां company अभी भी अच्छा कर सकती है और और आगे जा सकती है तो आगे बढ़ता है जैसे liquidity leverage ratio द December 2020 तक तो यह अब आप पूछोगे कि यह कैसे debt तो है नहीं company का जरूरी नहीं है debt नहीं है लेकिन जो current liabilities होते हैं जो छोटी मोटी liabilities इसे bank overdraft यह सब तो सारी company के पास होती है और उस पे भी interest pay करना पड़ता है तो यहाँ पर यह company का decreasing trend में आया है इसका मतलब यह होता है कि company जो capability interest pay करने की वो अच्छी नहीं है उसे लिए यह हुआ है उसे लिए company का interest coverage अच्छो डिक्रीज हुआ है अब बात करते है market price के जैसे के 5-year high company के 2500 है और company की जो current market price हो 1788.95 रुपीस के 2.72% नीचे आया है 50.05 रुपीस नीचे आया है तो बात करते है कि क्या अभी इसमें न करना चाहिए तो अगर आप already investor हो इसके तो आपको hold करके रखना चाहिए और अगर आप नए निवेश करने वाले हो मनलब आपको अगर निवेश करना तो मेरा अगर मेरी राय है कि अभी आपको इसमें निवेश नहीं करना चाहिए तो क्यूंकि कोई बी ऐसे signs नहीं दिख रहे हैं जिसमें आपको ऐसा हो कि आपको profitability हो सकते आपको April quarterly results का वेट करना चाहिए और अगर वो quarterly results में आपको और भी increasing trend दिखे और और साथ ही में जो इसके return ratios है वो भी अगर अच्छे दिखे तो आपको इसमें निवेश करना चाहिए क्रिसल एक ऐसी company है जो कभी इसको कभी कुछ हो नहीं सकता क्योंकि इसका जो ratings देने का काम है वो world की में अब टॉप second या third company ऐसी है crystal company जो सारी companies को ratings देती है और सब लोग इस ratings में trust करते है तो इस company को कुछ हो नहीं सकता है लेकिन आपको अभी wait करना चाहिए आपको थोड़ा wait करना चाहिए क्योंकि अभी इसमें आपको निवेश नहीं करना चाहिए अगर इसका price थोड़ा और नीचे आ जाए उसके बाद आप इसमें लो तो आपको ऐसा होगा कि हां हमने ज्यादा high price में लिया नहीं है और आपको अच्छा खासा मुनाफ़ा भी होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगो तो प्लीज लाइक एंड शेयर और सब्सक्राइब आच चैनल